आपने एक कहावत तो सुनी होगी, जब भगवान देता है तो छप्पर फाड़ कर देता है। पंजाब के मोगा जिले में भी कुछ ऐसा ही सामने आया, जहां धर्मकोट के गांव लोहागढ़ में एक गरीब रिक्शा चालक की किस्मत बदल गई। उन्हें बैसाखी बम्पर ढाई करोड़ रुपए का इनाम लगा है। नब्बे वर्षीय गुरुदेव सिंह इस उम्र में रिक्शा चलाकर अपने परिवार का गुजारा करते हैं। गुरुदेव सिंह ने अपनी किस्मत आजमाते हुए बैसाखी पर पाँच सौ रुपए का बम्पर टिकट खरीदा था। उन्हें क्या पता था कि ये पाँच सौ रुपए का टिकट उनकी किस्मत बदल देगा। रिक्शा चालक गुरुदेव सिंह अक्सर लॉटरी के टिकट खरीदता था, लेकिन उसे नहीं पता था कि इस बार जो लॉटरी का टिकट उसने खरीदा है वो उसे करोड़पति बना देगा। जिस एजेंट से गुरुदेव सिंह ने पाँच सौ रुपए का बम्पर टिकट खरीदा था, वो उसके घर आया और बताया कि उन्हें ढाई करोड़ रुपए की लॉटरी लगी है। रिक्शा चालक गुरुदेव सिंह का कहना था कि ये सब उनके सेवा भाव की वजह से हुआ। वो पिछले 40 सालों से सड़कों पर होने वाले गड्ढों में मिट्टी भरते थे ताकि कोई सड़क हादसा ना हो, और साथ ही सड़क के किनारे पेड़ पौधों को पानी देते थे। गुरुदेव सिंह का कहना है कि जो 40 साल में उन्होंने सेवा की, उसका फल उन्हें मिला है। गुरुदेव सिंह ने बताया कि उनके चार बेटे और एक बेटी हैं। सभी बेटों और बेटी की शादी कर चुके हैं। सिंह ने बताया कि परमात्मा ने उनकी सुनी है और उनकी कृपा से आज उन्हें ढाई करोड़ रुपए की लॉटरी मिली है। गुरुदेव सिंह का कहना है कि वो इन रुपयों से अपने बच्चों के लिए एक अच्छा घर बनाएंगे, साथ ही गरीब लोगों की सेवा करेंगे।